गुड मॉर्निंग एन जहें दिश्री इस मनुष श्रमा वंस अगें वेलकम तो माई चैनल मैथमेटिकल गार्डेन और सबसे पहले बच्चों आप लोग कैसे हो कोविड-19 में सबकुछ बंदे पर पढ़ाई नहीं बंदे और नहीं बंदोनी चाहिए यही दो आपका आगे पढ़ने का मध्यों में ओके सो आज हम क्या पढ़ने वाले मैथमाटिक्स क्लास क्लास 10 की और चैप्टर हमारा होगा इंट्रोड़क्शन टू ट्रिग्नमेट्री पर हम कफी चीज़ें नहीं चीज़ें सीखते हैं पहले भी आपने थोड़ा वड़ा देखा ही होगा या ज भी लगता है तो यहीं समय स्टार्ट करते हैं कि पाथा टोर्यंग देते हैं है चाल एक यहां पर यह कहाँ जारा है कि अंगल बी यह 90 डिग्री का है कि ना रखेंगे 90 डिग्री एक एंगल होना चाहिए तब कहा जाता है राइट आंगल ट्रैंगल और इस पर पाइशाव गुरस फ्रम एप्लिकेबल होता है वो फ्रम क्या था उससे पहले में बात करता हूं कि बेस पॉपंडिकुलर और हाइपटनियूस क्या है तो अभी के लिए आप मान के चलें कि बेस किसे कहते ह mágill में बेस यानि कि उस ट्र인지 क्यों कौन से दिख रही है मूझे बिसे दिख रही है नएक सी हमारा कैसा है हरी से होरीसंटल या यह है यह हमारे पास ए भी क्यासा है यह वर्टिकल है वर्टिकल अब यह होरीजंटल लाइन वर्टिकल लाइन क्या होती है ठीक है हमारी जो धर्टी है यानि कि और सर्फेश जो उसका है उस सर्फेश से हम कोई एक ऐसी लाइन ले जो उसके पैरलल लिखे ठीक है तो हम यह मा इस घ्जल कि रिख रही है यह पर्पंडिकुलर मतलब स dispositive कैसा होगा एसा होगा अधर पर्पंडिकुलर हैना सो वो कैसा दिख रहा है यह भी दिख रहा है तो एबी वर्टिकल अभी दख पढ़ते आएं तो किसी राइट-येंगल ट्रैंगल में जो हमारा क्या सकते हैं कि य जिरो ऑधनिसे में अब हमारा पैथा क्या कहता था तो साफरले इसकी बात करते हैं तो पैथा क्या कुछ था क्या है कि किसी भी राइट इंगल स्वाइट ट्रैंगल में स्वायर है सम स्टाइअ स्वायर ऑफ डू साइट replied square of two sides is equal to the square of hypotenuse, तो यहां पर two sides कौन से, जो एक दूसरे के perpendicular हैं, यानि की vertical side, तो simple सा logic, a b का square plus b c का square is equal to a c का square, यह हमारा पाइतागोरा स्थरम कहता था, कहीं भी आपको right angle triangle मिलता है, तो उन में ये relation हमेशा प्रूब होता रहेगा, कोई भी value ले लिजाए, b c की, a b की या उसके साथ इसी जो भी आएगा, वो इसी पाइतागोरास को क्या करेगा, satisfy करेगा, चीक है, एक बात तो यहां पर हो गई, अब इस horizontal लाइन को हम और क्या बोलते थे बोलते थे बशैश्य क्या बोलते थे कि नहीं असली अधर्यफ क्या बोलते थे बडेंडिकुलर में जुक्क गेयद्विल्थ हो गया और horizontal line base हो गया चीक है तो हम इनको SAB कहते थे कि P square plus B square is equal to H square it means perpendicular square plus base square is equal to hypotenuse square अब इसी right angle triangle में हमारा trigonometry use होता है कहता है कि कोई भी right angle triangle है तो हमारे पास उसमें कुछ trigonometric ratios जो हमारे trigonometric के function है function कौन से है बहले हम यह जान लें function हमारे पास कुछ नाम यहां पर आते हैं like sign है ठीक है cos 10 अब यह क्या है भी बताता हूं दीड़े दीड़े वन बाइवन है ना 10 अउसके बार कॉसक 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 यह जान लिए कि पूरा नाम क्या होता है यह सिंबल हम यूज करते हैं यह नाम हम यूज करते हैं पर इनका पूरा स्थिंबल क्या होता है like sign si and e होता है कॉस का मतलब cos का मतलब को साइन ठीक है पूरा नाम यह है यह याध रखेंगे जरूर अभी बूलेंगे नहीं टैंग का टैंजेंट, कॉस का को सेकेंट, सेक का सेकेंट, और कॉट का, कॉट का क्या होता है, नहीं पता, को टैंजेंट, ठीक है, यह हमारे पास function है in the trigonometry, ठीक है, अब यह कैसे use होते हैं, कहा use होते हैं, क्या मतलब है, इनका समझाते हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं, जब हम कह रहे हैं, कि triangle, वह भी right angle triangle में use होता है, तो कैसे होता है, A, B, and C, correct, अच्छे से दिखेगा, कि अब पहले तो हमने पाइधोगरा स्थिर्म की साथ से पताया होरिजंटल लाइन बेस है और वो टिकल लाइन हमारा पंपेंडिकुलर है दिख रहा है अब यहां पर ट्रेंगल ट्रेंगल में एक चीज याद रखेगा हमेशा अधर दैन नैंटी एक कोई भी एंगल हम लेते हैं जो हमें पता है या बताया गया है कोईश्चन में लाइक हमने कहा कि यह एंगल हमने ले लिया एंगल सी और इसको कुछ नाम दे लिया लाइक ठीक है अब यहां पर बहुत ध्यान से एक बात सुनिएगा कि हम बेस लाइन और परपेंडिकुलर लाइन किसको बोल रहा है यह बहुत इंपर्टेंट है बेस और परपेंडिकुलर तो जो भी एंगल साइड इस एंगल के जो एंगल हम लेकर चल रहे हैं जिस एंगल के बारे में बात कर रहे हैं उसके सामने हो एंगल के सामने वाली साइड फिर से सुनें एंगल के सामने वाली साइड क्या कहलाती है पर्पेंडिकुलर और एंगल के साथ वाली वो साइड देखो इसको नहीं ले ना यह तो है परटेंडियल सा है इसको कोई दिक्कत नहीं है इसमें बात हो रही है बेस और पर्पेंडिकुलर में तो एंगल के साथ वाली साइड बेस अपको के सार सेम है थोड़ा सा फिर से चेंज करके एक बनाता हूं और ध्यान से देखिएगा फिर से एक फिकर हमने बनाया एंगल पी क्यू आर यहां पर क्यू पर वो क्या है 90 दिग्री है एंगल इस बार हमने यह लिया इसको मान लिया सम्थिंग थीटा अब इस एंगल के सामने कौन से साइड आ रही है क्यू आ रही है ना तो क्यू आर हमारा परपेंडिकुलर है देखो फिगर हम कैसे भी घुमा सकते हैं तो इसलिए बता जा रहा है कि एंगल के हिसाब से बात करेंगे angle के सामने वाली साइड perpendicular और angle के साथ वाली साइड बेस और hypertonious जो हमारा है वो तो hypertonious है उसमें कोई दिकत नहीं है तो इतनी बास समझ में आ गई चलिए और इनके कुछ trigonometric function जो हमारे पास है है इंगे कुछ नाम याद होगे बहुत अच्छी बात अभी नाम को कैसे यूज़ करना जड़ा सथ्यान से देखेंगे आई यह पढ़ते हैं टिग्नोमेट्रिक रेशियोग तो टिग्नोमेट्रिक रेशियोग क्या कहता है कि एक राइट अंगल ट्रेंगल में कि ए बी-सी मालीजियम ने ले लिया कोई एंगल अगर थीटा है तो साइन थीटा है ना साइन और अज़ाइंगल क्योंकि जो भी ट्रेशियों हम यूज करते हैं वो किसी एंगल पर यूज़ करते हैं जो भी एंगल यहां होगा तो कहता है साइन ओफ एंग थीटा इस वाट पर्पेंडीकुलर अपान हाइपोटोनियूस तो पर्पेंडीकुलर यहां कौन है इसके लिए पर्पेंडीकुलर यह है और बेस यह है और हाइप यह है तो आपको यह तो मैंने बताई दिया क्या कहता है साइन थीटा क्या होता है पर्पेंडीकुलर अपान इसी तरह से COSSTR थीटा क्या होता है? अब बेस अपन हाइपेड़नियोस यानी बसी अपन इसी हो जाएगा TAN थीटा क्या होता है? रही थीटा होता है पेंडी फिल्ड माइल अपन कली फेलन भी अब गसी मार inom यह वह पास कॉसेक होता है कॉसेक यह ज़स्ट अपोजिट साइन थीटा होता है क्या सकते है उसका इन्वर्स होता है है ना तो यहाँ पर क्या हो जाएगा है एच अपॉन पी सेक थीटा हमारा कॉस का इन्वर्स होता है हो जाएगा है एच अपॉन बी ठीक है और टैन थीटा का उल्टा क्या होगा यानि इन्वर्स क्या होगा कॉट थीटा तो यानि भी अपॉन है पी हो जाएगा यह अब वो सुचने में जिसने पहली बार पढ़ा है उसको प्रॉब्लम आती है कि मियाद क्या से करें तो अच्छा सा मैं यहां पर रिलेशन बन है कि लोग बोलते आ रहे हैं आप सीखते जा रहे हैं कि चलिए तो मैंने यहां पर कुछ बना लिए यह चुटा हो गया कोई दिकत नहीं ऐसे बड़ा सा तो साइन थीटा कॉस्ट थीटा चैन थीटा ठीक है इधर मैं उल्टा लिग देता हूं यानि कॉस से थीटा से थीट चैन लिए आप देखो मैं क्या लिख रहा हूं पी पी भी पी है एच हजड में क्या रहते हैं साइन थीटा क्या होता है पी बाई एच दिख रहा ना साइन थीटा के लिए उपर से दिखिये तो सब्सक्राइब और लोग उसको क्या पड़ते हैं जड़ा सद्यास तो वह वाल लेते हैं जो मेहिदार है है जिसमें कोई बुराई नहीं है वो क्या है देखो मैं क्या रहा हूँ कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले आप देखो यहां पर क्या बन रहा है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले इतना सा एक कह सकते हैं कि लाइन याद रखिए तो आपका यह हमेशा याद रहेगा साइन कोस न उसका सांघ का उल्टा को सेकав सेक रसक गोमंव य। अकॉसे को हुल्टा सונה कोट सानी प्रसार बात पी य। प्रपेशाद पी और एच एंड बोली मेंस भी तो परपेंडिकुलर अपॉन है इसे कहते हैं टिग्नोमेट्रिक रेशियो ठीक है अब इस पर बहुत सारे डिपेंडेंट आपको कोशिन मिलते हैं लाइक कर्लें कश टिग्लाइक उन्हां ने कैसे हो सकता है तो हमने क्या बोला की सैन ठीनण ठीटा । бесп अब यह सब बाति कैसे यह इसका है इसका वोलटा है है जैसे मैंने विशा मेंने अभी लिखלא तो यह हमारा एक identity है जिसको उंफ भी करेंगे कैसे आया कॉस का उल्टा कौन होता है वै कॉस टिटा का तो वन बाइ सब्सक्राइब कॉंता है सिमिलरली टैन थीटा का उल्टा कौन होता है वन बाइ कॉड ठीटा और cot theta का उल्टा कौन होगा 1 by 10 theta एक दूसरे के क्यासे sin theta आप क्या लिखते हैं आप लिखते हैं P by H ठीक है 1 upon ले लिजिए 1 upon लेकर दिखिए तो सही 1 upon लिया दोनों साइड 1 upon sin theta is equal to 1 upon P by H है ना यहां तक कोई problem आगे बात करते हैं तो 1 by sin theta is equal to H उपर जाएगा H by P और H by P कौन होता है अगर अध्यान से जेखेंगे H by P होता है cos theta so 1 upon sin theta is equal to cos theta अब आप चाहे sin theta is equal to 1 by cos theta बोली है चाहे 1 by sin theta is equal to cos theta similarly all these clear तो यह है technometric ratios starting में और जो भी problem आएगी तो आगे बात करेंगे तब तक आप इसे device करिए जो भी इसके related problems आपको दिख रही है solve कर सकते हैं तो solve करिए और बाकी कीजिए next video में thank you for watching चल्म, तो नी है, जा लही है उल्चाट में जापको आपकी अपकी में घ